हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब लोग और welcome back to your own channel. So guys, Nifty और बैंक Nifty आज मार्केट में जो ये गिरावट देखने को मिली है, जो हम देख सकते हैं कि Nifty 6% के आसपास जाके क्लोजिंग दी है और बैंक Nifty ने नीचे 8% की अपनी क्लोजिंग दी है। सो गाइस, ये बहुत बड़ी गिरावट है जो हमने देखी है कि अप्रैल की एक्सपायरी में कितनी बड़ी अच्छी मूवमेंट थी और अच्छे लेवल्स पे जाके क्लोज हुआ था। हाँ गाइस, जो अप्रैल सीरीज का जो वीक था, जो एक्सपायरी वीक था अप्रैल का, उसमें जो उसने एक अच्छी खासी मूवमेंट दी थी, जो 700 पॉइंट की रैली दी थी Nifty ने, एक ही दिन के अंदर अंदर उसे Nifty ने ख़त्म कर दिया, उस रैली को ख़त्म कर दिया और तोड़ दिया। हाँ गाइस, 600 पॉइंट की हमने Nifty में गिरावट एक ही दिन के अंदर देख ली, 100 पॉइंट बचा हुआ था तो वो भी कल के कल शायद और गिरावट आ सकती है। सो गाइस, ये हुआ क्या, जो हमने आपको बताया था अपनी प्रीवियस वीडियो पे कि जो यूएस ने फिर से एक प्रॉब्लम क्रिएट कर दी है और धमकियां दे रही है कि वो चाइना के ऊपर टैरिफ लगा देगी। सो गाइस, उसके हमने अकॉर्डिंग देखा कि मार्केट पे एक सेल ऑफ आया था यूएस मार्केट पे, और जब यूएस मार्केट में सेल ऑफ आया था फ्राइडे के दिन में, तो हमने देख लिया था कि हमारी जो एक्सजीएस Nifty है गाइस, वो 9,900 से 9,500 तक आ चुकी थी। तो हमें पता था कि ये गिरावट तो आनी थी। और जब मार्केट खुली सो गाइस, एक घंटे में शुरुआत की एक छोटी सी रिकवरी दिखी जो कि रिलायंस के चक्कर में आई थी, जो रिलायंस में एक दोबारा डील हुई है, स्टेक सेल हुआ है, और उसके बाद हमने देखा दोबारा गिरावट आना शुरू हो गई और अपने लोअर लेवल्स पे ही जाके इसने अपनी क्लोजिंग करी है। सो गाइस, अब किस तरीके से Nifty बैंक Nifty को ट्रेड करना चाहिए, कैसे देखना चाहिए, तो वो मैं आप लोगों को बताऊंगा इस वीडियो पे, और चार्ट्स पे मैं आपको बताऊंगा कि क्या लगता है कि अभी मार्केट और नीचे गिर सकती है या अब यहाँ पर एक रिकवरी आ सकती है। So short term long term दोनों की बात करेंगे तो इस वीडियो में बने रहिएगा। गाइस, उससे पहले ये वीडियो अपलोड हो चुकी है मेरे चैनल पे, आप जा सकते हैं। 3 Stocks मई 2020 की ये मैंने वीडियो अपलोड करी है, यानी कि ये मई मंथ के लिए ये 3 Stocks को आप अपने पोर्टफोलियो में रख सकते हैं, स्विंग ट्रेड कर सकते हैं मंथली बेसिस के अंदर, जिसमें से 3 Stocks मैंने आप लोगों को प्रोवाइड कराए थे, जिसमें था Bharat Forge guys, GAIL and third था भारती एयरटेल। सो गाइस, भारती एयरटेल में आज हमने देखा कि मैंने आप लोगों को 500 रुपये के आसपास से एक बाई की सलाह दी थी, तो 500 रुपये का ही लो बनाया और 560 का टारगेट था। सो गाइस, 530 के आसपास जाके क्लोजिंग हुआ है। तो जिन लोगों ने बाय नहीं करा वो अभी भी डिप्स में बाय कर सकते हैं। तो जितना डिप मिलता है इन तीनों स्टॉक पे आप एक्यूमुलेट करते रहिए, और मुझे लगता है कि जो मैंने आपको targets दिए थे उसके आसपास जाके तो ये मई मंथ में क्लोजिंग दे सकते हैं। सो वॉच करिए, डिस्क्रिप्शन पे लिंक डाल दूंगा मैं इस वीडियो का, या यहाँ पर आपको आई पे शो कर जाएगा।
गाइस ये वाली वीडियो है five intraday stocks for tomorrow, यानी कि that is fifth May, यानी कि कल के लिए जो मैं पांच स्टॉक्स आप लोगों के लिए लेकर आ रहा हूँ। ये वीडियो भी इस जो वीडियो मैं बना रहा हूँ अभी Nifty बैंक Nifty की, इसके बाद ये वाली वीडियो भी अपलोड होगी। तो गाइस स्टे ट्यून्ड, हमारे चैनल के साथ बने रहने के लिए यहाँ पर आप देख सकते हैं वीडियो के नीचे आपको सब्सक्राइब का ऑप्शन दिखता है। सब्सक्राइब जैसे ही आप दबाएंगे वैसे ही आपको यहाँ पर बेल आइकन दिखेगा, बेल बना हुआ कुछ दिखेगा, उसे क्लिक कर दीजिएगा। तो गाइस जैसी भी मेरी वीडियो अपलोड होगी यूट्यूब पे तो सबसे पहले आपको आपके मोबाइल पे नोटिफिकेशन आ जाएगा कि मेरी वीडियो आ चुकी है और आप देख पाएंगे, तो उससे आप अपने थ्रू अगले दिन की स्ट्रैटेजी पे काम कर पाएंगे। सो गाइस इसी के साथ मैं बढ़ता हूँ Nifty और बैंक Nifty के चार्ट्स की तरफ और वहाँ पर जाके हम स्टडी करते हैं। तो उससे पहले गाइस आप देख सकते हैं कि Nifty के गेनर और लूजर्स आप गाइस खुद ही देख सकते हैं कि तीन सिर्फ Nifty के गेनर थे, जिसमें था सिप्ला, भारती एयरटेल जो मैंने आपको दिया था खुद ही, और सन फार्मा। सो गाइस आप देख सकते हैं कि जो इन पे तेजी आई है वो पाँच परसेंट के ऊपर आई नहीं है तीनों स्टॉक्स में, और सिर्फ तीन स्टॉक्स हैं। और अगर हम बात करें लूजर की तो पाँच परसेंट से नीचे तो ऊपर तो छोड़ दो, पाँच परसेंट से नीचे की आप क्लोजिंग देखो सारी दस दस परसेंट के आसपास है। हिंडाल्को दस परसेंट से ऊपर गिरा है, आईसीआईसीआई बैंक दस परसेंट से ऊपर गिरा है, वेदांता दस परसेंट से ऊपर गिरा है, बजाज फाइनेंस दस परसेंट गिरा है, ये भी आप देख सकते हैं दस परसेंट के आसपास ही गिर रखे हैं। सो इतनी तेजी से ये जो गिरावट आ रही है गाइस, ये मार्केट का क्या इंडिकेशन है, अब हम उसकी तरफ बढ़ते हैं। सो गाइस Nifty की बात करता हूँ सबसे पहले मैं। तो Nifty पे आप देख सकते हैं कि मैंने यहाँ पर ट्रेंड लाइन बना रखी है, तो ये मंथली चार्ट है गाइस। मंथली चार्ट पे मैंने अपने रेजिस्टेंस को जोड़ते हुए एक ट्रेंड लाइन बनाई और एक बॉटम को जोड़ते हुए एक ट्रेंड लाइन बनाई। तो जब मैंने बॉटम को जोड़ते हुए ट्रेंड लाइन बनाई, जो कि मैंने दो हज़ार तेरह से एक ट्रेंड लाइन बनाई है बॉटम्स को टेस्ट करते हुए, दो हज़ार तेरह के बॉटम को, दो हज़ार सोलह के बॉटम को और अब दो हज़ार बीस के बॉटम को। तो आप देख सकते हैं जब मैंने लगातार बॉटम्स को टेस्ट करा तो हमने देखा था कि जब हमने देखा था कि मार्च में जो ये इतनी बड़ी गिरावट आई थी, ये इतनी रेड बड़ी रेड कैंडल देख सकते थे, जब इतनी बड़ी मार्च में गिरावट आई थी तो उसने ये मंथली की ट्रेंड लाइन को तोड़ दिया था, यानी कि इसने छः साल पुरानी जो ट्रेंड लाइन थी उस ट्रेंड लाइन को इसने तोड़ दिया था। यहाँ पर आप देख सकते हैं जो क्लोजिंग देख रहे को आप बिल्कुल मिल रही है। फिर हमने देखा था अप्रैल में, जो कि अभी प्रीवियस क्लोज मंथ निकला है, हमने मंथ में देखा था कि इतनी बड़ी रैली आई और वो दोबारा ट्रेंड लाइन को टेस्ट करी, जो कि सपोर्ट की ट्रेंड लाइन थी। आप देख सकते हैं जब भी यहाँ पर इस वाली बॉटम वाली ट्रेंड लाइन में ये छूता था तो वहां से उछल जाता था, यानी कि यहाँ पर ये सपोर्ट ले रहा था। अब आपको मैं यहाँ पर दिखाता हूँ ऐसे गाइस, ये देखिए यहाँ पर ये सपोर्ट ले रहा था, इधर इसने सपोर्ट लिया, यहाँ पर जब ये गिरा तो इधर इसने सपोर्ट लिया, आप यहाँ पर देख सकते हैं। पर अब जब हमने देखा कि मार्च में आप यहाँ देख सकते हैं जब मार्च में इसने तोड़ा तो इसने इस लेवल को तोड़ दिया, ये देख सकते हैं, और यहाँ पर इसने इसको तोड़ दिया। जब अप्रैल में हमने देखी जो मूवमेंट आई तो मूवमेंट में यहाँ पर इसने रेजिस्टेंस ले लिया, जो कि पहले इसका सपोर्ट का काम कर रहा था। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये सपोर्ट का काम कर रहा था, अब वही जब तोड़ने के बाद ऊपर गया तो रेजिस्टेंस का काम करने लग गया। हाँ गाइस, तो अब हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि यहाँ से जो मूवमेंट आई है, जो इस लेवल से जो मूवमेंट आई है, अब यहाँ से हमने एक शॉर्ट बनाया और यहाँ पर एक दोबारा गिरावट हमें देखने को मिल गई है। अब आप देख सकते हैं गाइस, मैंने आपको प्रीवियस वीडियो जो Nifty की बनाई थी, जो मैंने दो हफ्ते पहले जो प्रीवियस वीडियो बनाई थी Nifty के ऊपर, मैंने आपको कहा था तब Nifty ट्रेड कर रहा था गाइस 9150 पे। मैंने आपको कहा था 9050 के नीचे जाएगा तो आपको शॉर्ट करना है, टारगेट आपका होगा ये लेवल जो कि 8675 का है। मैंने आपको कहा था अगर 9400 के ऊपर निकलता है मार्केट तो आपको बाय करना है, आपका टारगेट होगा 9900 जो कि ये 0.5% का लेवल है। तो आप देख सकते हैं एग्जैक्ट हमने देखा मार्केट ने उसी का हाई बनाया। तो अगर आपने मेरे अकॉर्डिंग उस वीडियो में ट्रेड कर रहा होता, जब मैंने आपको बोला था कि 9400 के ऊपर बाय करना है, तो आप अच्छा खासा 500 पॉइंट का प्रॉफिट अर्न कर चुके होते। उसके बाद अगर आप वहां से निकल जाते तो आप देख सकते थे कि ये जो फॉल आई है, ये फॉल पे आप अपना लॉस नहीं करते अगर आपने अभी भी बाय करके रखा होता तो। अब गाइस मार्केट क्या कर रही है, अभी मार्केट कर रही है, मार्केट ट्रेड कर रही है 50% और 382% रिट्रेसमेंट लेवल के अंदर काम। जी गाइस, अभी ये इस लेवल के अंडर अंदर काम कर रही है। जैसे ही वो इस लेवल को तोड़ती है जो कि 9300 का लेवल है, जैसे ही वो 9300 के लेवल को ब्रेक करेगी वैसे ही हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि जो नेक्स्ट टारगेट होगा वो नेक्स्ट टारगेट होगा 8675 का लेवल, यानी कि अप्रॉक्स मान के चले eighty seven, eight zero seven zero zero का टारगेट है। सो गाइस अब आपको करना क्या है, आपको वेट करना है 9300 का लेवल ब्रेक होने में। जब ब्रेक होए, अगली कैंडल जो बने जब वो उस ब्रेक लेवल के नीचे जाती है तो आपको ट्रेड ले लेना है। वहां पर हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि हमें 600 पॉइंट तक की रैली दिखा सकता है, ये पूरी की पूरी रैली आपको देखने को मिल सकती है। और अगर यहाँ पर ये इस लेवल को ब्रेक नहीं करता तो हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि दोबारा यहाँ पर ये इस रेंज के अंदर ही ट्रेड करने की कोशिश करेगा, जो कि 9300 से 9900 का लेवल है। ठीक है गाइस, अब मैं यहाँ पर ये जो ड्राइंग्स हैं मैं इस ड्राइंग को क्लोज कर देता हूँ, अभी हटा देता हूँ, और उसके बाद मैं सिर्फ एक ट्रेंड लाइन, मैं एक फिबोनाची लेवल ही ड्रॉ करता हूँ अभी के लिए, आपको एक और अच्छे से कंसेप्ट अच्छे से समझाने के लिए। अब इस पे के बाद मैं जाता हूँ यहाँ पर आर्ली चार्ट पे, क्योंकि अब हमें काम करना है कि मंथली चार्ट में तो नहीं, हमें तो अब काम करना है कि 2-3 दिन में इसका क्या पर्सपेक्टिव रह सकता है Nifty का। तो गाइस उसके हिसाब से मैं अब यहाँ पर ट्रेंड लाइन एनालिसिस करने की कोशिश करता हूँ। अब आप देख सकते हैं, अब मैं यहाँ पर ट्रेंड लाइन एनालिसिस करता हूँ। जैसे मैंने बॉटम को टेस्ट करा, एक सेकेंड गाइस, जी हाँ, यहाँ पर मैं अगर आप ट्रेंड लाइन ड्रॉ करता हूँ, ये देखिए, ये मैंने ट्रेंड लाइन ड्रॉ कर लिया, ये देख सकते हैं। सो मैंने जब बॉटम की ट्रेंड लाइन को ड्रॉ करी, ये आप देख रहे हैं यहाँ पे, यहाँ पर मैंने फर्स्ट बॉटम टेस्ट करा, सेकंड बॉटम टेस्ट करा और उसे एक्सटेंड करा, तो मुझे पता चला कि यहाँ पर इसने आज सपोर्ट लिया, मतलब ये जो गिरावट आई है पूरी की पूरी गिरावट आ गई और इस ट्रेंड लाइन पे ही जाके इसने सपोर्ट लिया। देख सकते हैं जो पूरी गिरावट आई है कोई भी ग्रीन कैंडल नहीं बनाई है अर्ली चार्ट के अंदर, और यहाँ पर ये अर्ली चार्ट में ग्रीन कैंडल आखिरी आधे घंटे एक घंटे में इसने ग्रीन कैंडल के साथ अपनी क्लोजिंग दे दी और यहाँ पर सपोर्ट लेके। अब आप एक चीज़ और देख सकते हैं, आ, मैं आपको दोबारा दिखाता हूँ। ये देखिएगा गाइस, यहाँ से ही ऊपर गया, ये नीचे आया, फिर ये ऊपर गया, फिर हम देखते थे यहाँ से ये नीचे आया और फिर ये ऊपर गया और अब नीचे आया। तो ये क्या कह रहा है, ये कह रहा है कि ये हायर हाइज बना रहा है। ये देख रहे हैं, इसके जो हाई हैं वो लगातार ऊपर की तरफ बन रहे हैं और जो लो हैं वो भी ऊपर की तरफ बन रहे हैं। इसका इंडिकेशन ये है गाइस कि जो लो है वो लो ऊपर की तरफ शिफ्ट हो रहा है और हाई है वो भी ऊपर की तरफ शिफ्ट हो रहा है, यानी कि जो हमारा ट्रेडिंग जोन है वो ऊपर की तरफ शिफ्ट होते जा रहा है। तो यानी कि अब हमें क्या लग रहा है, अगर मैं आपको दोबारा बताता हूँ इस बेसिस पे, मैं दोबारा अगर मैं इसे क्लियर करता हूँ तो आप यहाँ पर देखिएगा, एक सेकेंड जी गाइस, ये आप यहाँ पर देखिएगा, यानी कि जब यहाँ पर इसने सपोर्ट लिया तो हमें एक बाय बनाना चाहिए था। यहाँ सपोर्ट लिया, बाय बनाते तो हमने देखता था नया हाई बना था, प्रीवियस हाई को तोड़ के ऊपर गया था। तो अब यहाँ पर भी हम बाय बना सकते हैं, तो हो सकता है पॉसिबिलिटी हो सकती है कि शायद ये प्रीवियस हाई को भी तोड़ के ऊपर चले जाए, क्योंकि ट्रेंड अभी कंटिन्यू में है, शॉर्ट टर्म ट्रेंड है, शॉर्ट टर्म ट्रेंड अभी पॉजिटिव है क्योंकि हायर हाइज हायर लोज बन रहे हैं। ये सब आपको पता होना चाहिए कि हायर हाइज हायर लोज क्या होते हैं। तो शॉर्ट टर्म ट्रेंड है वो स्ट्रॉन्ग है, बाय की तरफ है, तो हमें वेट क्या करना है, हमें वेट करना है इस लेवल का ब्रेक होने का। अगर ये ट्रेंड लाइन का ब्रेक होता है तो हम शॉर्ट की पोजीशन बनाएंगे, फिर हम नीचे सपोर्ट्स के लेवल ढूंढने की कोशिश करेंगे जहां पर हमें टारगेट मिल सकते हैं। अगर ये इस लेवल को नहीं तोड़ता तो हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि दोबारा ऊपर की तरफ जाने की कोशिश करेगा। तो अब हमें किस तरीके से काम करना है, अब आप कॉपी और पेन नोट करिए और मैं आपको बताऊंगा उस तरीके से आपको Nifty में ट्रेड करना होगा। ठीक है गाइस, अब आपको देखिए मैं आपको बताता हूँ, ये मैंने एक लेवल निकाल के रख रहा हूँ, ये देख सकते हैं। ये जो आप देख रहे हैं, ये जो बॉटम देख रहे हैं, ये बॉटम था कि यानी कि जो एक्सपायरी वीक था, जो मंडे से लेके थर्सडे तक की जो एक्सपायरी थी, जो अप्रैल की थी, तो मंडे से यहाँ से हमने एक मूवमेंट देखी थी जो कि 9150 का लेवल है। आप देख सकते हैं, मैंने आपको तभी बताया था, मतलब मैंने आपको एक्सपायरी वाले से एक हफ्ता पहले बता दिया था कि 9400 के ऊपर बाय पोजीशन बना लेनी है आपको, और बाय पोजीशन आपको बना ली थी इस लेवल के ऊपर।
ये जो कैंडल देख रही है, और आप देख सकते थे इतना बड़ा आपको टारगेट मिल जाता, पर कोई बात नहीं, अभी भी आप ट्रेड कर सकते हैं। अब ये देख सकते हैं गाइस, ये एक रेंज निकल के आ रही है, मैं आपको दिखाता हूँ, एक सेकेंड। हाँ गाइस, ये एक रेंज है, ठीक है, ये मैंने एक रेंज बना दी है। अब गाइस इस रेंज में हमें ढूंढने हैं कि हमारा रेजिस्टेंस क्या है, हमारा सपोर्ट क्या है। तो उसके लिए गाइस मैं एक बार दोबारा मंथली चार्ट में जाता हूँ। मंथली चार्ट पे मैं एक बार दोबारा फिबोनाची रिट्रेसमेंट लेवल को ड्रॉ करता हूँ, ठीक है जी गाइस। तो जब मैंने दोबारा ड्रॉ करा, एक सेकंड मैं इसको थोड़ा और क्लोजर ले आता हूँ जी गाइस, और अब मैं अर्ली चार्ट में जाता हूँ तो आप देख सकते होंगे ये वाली लाइन आपको दिख रही है, ये जो आपको लाइन दिख रही है ये लाइन एग्जैक्ट 38% का रिट्रेसमेंट लेवल है, और ये वाली आपको अपर लाइन दिख रही होगी एग्जैक्ट 50% का रिट्रेसमेंट लेवल है। मैंने आपको बताया है अभी इस रेंज जोन के अंदर ये काम कर सकता है जब तक इसको ब्रेक नहीं करता है। अब आप देख सकते हैं कि इसने अभी इसको यहाँ पर इसको ब्रेक करा, इसने डेढ़ बजे इसको ब्रेक करा, ढाई बजे तक इसके नीचे रहा, और हमने देखा डेढ़ बजे से इसके नीचे ही क्लोजिंग दिया। अब हमें वेट करना है कि जब ये ट्रेंड लाइन ब्रेक होती है, जब ये ट्रेंड लाइन तोड़ता है, तो हमें लगता है कि ये दोबारा नीचे तक जा सकता है। अब गाइस कैसे नीचे तक जा सकता है वो मैं आपको दोबारा दिखाता हूँ, ये देखिएगा। अब देख सकते हैं कि ये जो गैप है, ये इसने जो गैप दिया है इसने इस गैप को फिल नहीं करा। ये गैप अराउंड आ रहा है नाइन टू फाइव फाइव से लेके नाइन वन फाइव जीरो तक का, यानी कि नाइन्टी वन फिफ्टी से लेके नाइन्टी टू फिफ्टी तक का ये गैप है। तो ये गैप अभी तक मार्केट ने फिल नहीं करा है, तो हो सकता है, प्रोबेबली हो सकता है कि शायद ये मार्केट को गैप को फिल करे, तो ही मैंने इतनी बड़ी रेंज बना रखी है कि अभी शायद मार्केट इस रेंज के अंदर काम कर सकता है। इस रेंज को तोड़ता है नीचे की तरफ, ठीक है गाइस। अब देखिए दो काम है, अब आप नोट करिए। रिस्क ट्रेडर्स की सबसे पहले मैं बात कर रहा हूँ, नोट करिए। रिस्की ट्रेडर्स के लिए सेल की अभी मैं बात कर रहा हूँ, सिर्फ सेल की। सेल आपको करना है ट्रेंड लाइन तोड़ने का, सेल आपको करना है बिलो 9240, सिर्फ रिस्की ट्रेडर्स की बात हो रही है। सेल बिलो 9240, टारगेट आपका होगा 9150 का, टू नाइन नाइन्टी वन फिफ्टी का टारगेट होगा, ठीक है गाइस। ये हमारे रिस्की ट्रेडर्स का है कि 9250 पे शॉर्ट करना है, 9150 का पहला टारगेट होगा, और जो दूसरा टारगेट होगा गाइस वो दूसरा टारगेट हो सकता है 8900 का, ठीक है, जो कि अप्रॉक्स अगर हम मान के चले ये वाला लेवल निकल के आ रहा है, जो कि आपको मैं दोबारा दिखा देता हूँ, एक सेकंड वेट करिए।
ये लेवल। तो रिस्की ट्रेडर्स के लिए शॉर्ट की क्या सलाह बताई, below 9250 target, first target 9150, second target 8900 का, ठीक है। अब सेफ ट्रेडर्स की बात करते हैं। सेफ ट्रेडर्स के लिए sell below 9150, target 8900, okay. अब बाय की बात करते हैं। बाय है रिस्की ट्रेडर्स के लिए अबव 9350 और सेफ ट्रेडर्स के लिए भी मैं बात कर रहा हूँ। मैं सेफ ट्रेडर्स की बात कर रहा हूँ, सेफ ट्रेडर्स के लिए नहीं, risky traders, sorry, risky traders को बाय करना है 9350 के ऊपर। टारगेट हम एक्सपेक्ट करके चल सकते हैं 9500 का फर्स्ट टारगेट, और सेकंड टारगेट हम एक्सपेक्ट करके चल सकते हैं 9750 का। सेफ ट्रेडर्स को कब बाय बनाना है? सेफ ट्रेडर्स को बाय बनाना है 9400 के ऊपर, टारगेट आपका 9500, 9750 का। तो ये दोनों चीजें मैंने आपको बता दी है, सेल कब करना है, बाय कब करना है Nifty के अंदर। तो बहुत ध्यान से ही ट्रेड करिएगा। अभी तक मार्केट इस रेंज के अंदर थोड़े टाइम काम कर सकती है, इस रेंज के ऊपर निकलती है तो बाय करना है, इस रेंज के नीचे निकलती है तो शॉर्ट करना है सेफ ट्रेडर्स के लिए। तो गाइज यहाँ पर हम वीडियो पॉज करिए और एक बार आप इस ट्रेंड लाइन को बना लीजिए और ये वाले बॉक्स को भी बना लीजिए, और आप अपने चार्ट को जब देखेंगे तो दोबारा आपको वीडियो को देखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो इसी के साथ गाइज मैं वीडियो को एंड करता हूँ। वीडियो पसंद आई होगी तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा गाइज, और जैसा कि मैंने आपको बताया आप यहाँ पर चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, बेल आइकन दबा सकते हैं चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद। तो जैसी मेरी वीडियो अपलोड होगी, ये वाली जो थोड़ी देर बाद होगी, सबसे पहले आपको यू अपने मोबाइल पे नोटिफिकेशन मिल जाएगा या फिर आपको अपने यूट्यूब पे नोटिफिकेशन मिल जाएगा, तो और आप मेरी वीडियो देख पाएंगे। सो इसी के साथ मैं वीडियो को वाइंड अप करता हूँ। वीडियो पसंद आई होगी तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा, कमेंट सेक्शन में मुझे ज़रूर बताइएगा कि आप वीडियोस पे और क्या-क्या चेंजेस चाहते हैं, या आपके कोई भी क्वेश्चंस हैं तो मैं उन क्वेश्चंस का रिप्लाई करने की कोशिश ज़रूर करूंगा नेक्स्ट वीडियो पे। सो गाइस इसी के साथ मैं shivansh bhasin साइनिंग ऑफ, मिलता हूं अगली वीडियो पे।